देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरे जानने के लिए चलिए नज़र डालते हैं आची कुछ ताजा सुर्खियों की तरफ बड़ी खबर जनपद आगरा से है सेना भरती में सेंद लगाने की कोशिश की गई है फरजी दस्तावेजों के आधार पर भरती देखने आए अब भ्यारतियों को पुलीस ने किया है ग्रफतार कुल 15 लोगों को सिकंद्रा पुलीस ने किया है ग्रफतार फरजी दस्तावेज के साथ लैप्टॉप स्कैनर वा अन्य उपकरण बरामत किये हैं सिगंद्रा छेत्र इस्तिद्द आनंद इंजीनियर कॉलेज में चल रही है सेना भरती देखिए जनपद आगरा में कल से 15 परवड़ी से आर्मी की रैली आयुजित की जा रही है जिसमें आसपास के जनपदों से बच्चे आकर फिजिकल और दौर की एक्जाम दे रहे हैं और इसमें ब्यापक सुरक्षा ब्यवस्था जो है बनाई गई है इसके प्रभारी के तौर पे सहायक के तौर पे सहायक पुलिस अजिक्षग हरी परवड और S.P.C.T के नितिरत में पूरी सुरक्षा ब्यवस्था और इंटेलिजेंस कलेक्षन का कारे दिया गया है आज कल की कारवाई में हमारी टीम को खाना सिकंदरा की टीम को काफी अच्छी सफलता प्राप्त हुई जिसमें कुल पंदरह लोगों को गिरफतार किया गया है इसमें से 10 इस्टुएंट हैं कैंडिडेट हैं जिसोंने फरजी आधार कार्ड या फरजी आवासिये निवास परमान पत्र के आधार पर एक्जाम में भरती में हिस्सा लिया है और सक्सेस्फुल होकर अपने कैरेक्टर वेरिफिकेशन या सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन का कारे कर रहे थे इसके अतरिक्त पांच वो लोग गिरफतार हुए हैं जिनने जो कंप्यूटर लैप्टॉप के माध्यम से फरजी आधार कार्ट फरजी निवास परमान पत्र या फरजी जाती परमान पत्र और फरजी अन्य डॉकुमेंट्स तयार करते थे और बच्चों को उपलग्द कराते थे इन पांचों को भी गिरफतार कर खुल 15 लोगों को गिरफतार किया गया है ये पूरी प्रक्रिया में निवास के अस्थान के हिसाब से डेट फिक्स किये गए हैं और बच्चों को कैंडिडेट्स एक्स्ट्रा मौका मिले फरजी निवास प्रमानपत्र या आधार कर तैयार कर अलग-अलग दिनों में हिसा लेते हैं थाकि उन्हें अधिक मौका मिल सके और इसके लिए मिलिटरी इंटेलिजेंस की टीम, पुलिस की लोकल इंटेलिजेंस की टीम, पुलिस की टीम लगी हुई थी और हमने भ्यापक अभियान के तौर पे कलकुल 15 लोगों को गिरफतार किया है और ये हमारी अभियान लगातार चलती रहेगी जब तक ये कारवाई आर्मी भरती रैली चल लई है और मैं इसलिए अपील भी करूँगा कि कोई भी विप्ति किसी के जहांसे में आये बिना फरजी डॉकुमेंट के अधार पे इसमें हिस्ताना ले अन्य था उनके बिलुक कारवाई करते हुए मुकदमा दर्ज किया जाएगा और भविश्य में वो किसी भी इस प्रकार के न इस पूरे गिरों के पास से काफी मात्रा में जो है कूट रचित डॉकुमेंट हमें मिले हैं इनके पास से दो लैप्टॉप एक कलर प्रिंटर और भारी मात्रा में फोस डॉकुमेंट जैसे की 11 आधार कार्ट, 2 एडमिट कार्ट, 8 निवास प्रमान पत्र जो फरजी थे, 6 सपत पत्र, 6 जाती प्रमान पत्र जो फरजी थे, 3 अविवाहित प्रमान पत्र और इसी प्रकार से कूट रचित आधार कार्ट आधी भी हमें काफी मात्रा में इनके पास से मिले हैं और जिनकी निसान दही पे ये कुल, बांकी 10 कैंडिडेट और गिरफतार हुए हैं, इसक कि अत्रिक भी पुछ ऐसे लोग होंगे जो अनसक्सिस्फुल होके, फेल करके बाहर चले गए थे, परन्तु हम आगे से इस पे और निकानी रख रहे हैं और उनको पहले ही पकरने का प्रयास भी कर रहे हैं